दीदी, शेहर में मेरे अधिकतर दोस्तों के पास email account है मैं भी एक रखने का इच्छुख हूँ, क्या मैं भी email account खोल सकता हूँ? बिलकुर रोहन, तुम भे विभिन email सेवाओं के द्वारा अपना email account खोल सकते हो लेकिन कैसे दीदी? मैं email के बारे में कुछ भी नहीं जानता हूँ ठीक है, मैं तुमें दिखाती हूँ कि email सेवाओं के द्वारा तुम अपना account कैसे खोल सकते हो? बहुत अच्छा दीदी email या electronic mail इंटरनेट पर संदेशों के आदान प्रदान का एक तरीका है email में कई भाग होते हैं प्राप्तकरताक्षेत्र, विशेक्षेत्र और संदेशक्षेत्र इन अनुप्रयोगों का उप्योग करने के लिए आपके पास एक email account होना चाहिए वेब आधारित बहुत सारी email सेवाएं उपलब्ध हैं जैसे Gmail, Yahoo और Hotmail आप इन में से किसी एक वेब साइट पर अथवा सभी पर अपना email account बना सकते हैं चलो हम सीखते हैं कि आप अपना Gmail account कैसे बनाएंगे और संचालत करेंगे Gmail account बनाने के लिए पहले web browser खुले अब address बार में www.gmail.com टाइप करें तब go button पर क्लिक करें या enter button दबाएं उसके बाद नया account बनाएं पर क्लिक करें अब online पंजी करन फॉर्म भरें तब आगे button पर क्लिक करें और तब Gmail पर जारी रखें पर क्लिक करें अब अपना email account प्रयोग कर सकते हैं Gmail account का प्रयोग करना जीमेल अकाउंट तक पहुचने के लिए आपको पहले साइन इन करना होगा और इसके लिए पहले जीमेल होमपेज पर जाएं और स्क्रीन पर दाई और दिखाए गए पर अपना उपयोग करता का नाम वो पासवर्ट टाइप करें फिर साइन इन बटन दबाएं अब आप अपने अकाउंट प्रश्ट देख सकते हैं प्रश्ट पर विभिन लिंक जैसे इन बॉक्स, स्टार्ट, इम्पोर्टेंट, सेंट मेल, ड्राफ्ट और कम्पोस होते हैं ये लिंक अपने से संबंदित जानकारी रखते हैं इन बॉक्स सभी प्राप्त होने वाले संदेशों को संचित करता है इन बॉक्स पर कलिक करके आप प्राप्त सबी संदेशों सें दाहिने भाग पर आप प्राप्त की गई सभी इमेलों को देख सकते हैं और उनमें से किसी को देखने के लिए आप उसे खोल सकते हैं यदि आप इमेल भेजने वाले को जवाब देना चाहते हैं तो इमेल के दाहिनी और दिख रहे तीर पर क्लिक करें और फिर रिप्लाइ बटन पर क्लिक करें एक रिप्लाइ बॉक्स दिखाई देगा जिस पर सेवा में के क्षेत्र में प्राप्त करता की इमेल आईडी दर्श होगी संदेश क्षेत्र में अपना जवाब टाइब करें फिर इमेल भेजने के लिए उपर दाहिनी और दिख रहे भेजें बटन पर क्लिक करें. दीदी, अपने किसी एक मित्र को इमेल कैसे भेज़ सकता हूँ? यह बहुत आसान है, केवल नीचे दिये गए पदों का अनुसरन करें. पहला, कंपोज, संदेश बनाएं पर क्लिक करें. एक नई संदेश विंडो दिखेगी. तब सेवा में क्षेत्र में उसकी इमेल आईडी टाइप करें, जिसे आप संदेश भेजना चाहते हैं. कई लोगों को एक साथ ही संदेश भेजने के लिए, आप सेवा में क्षेत्र में अलप विराम के साथ उनकी आईडी टाइप कर उन्हें एक साथ ही संदेश भेज सकते हैं. अब विशे क्षेत्र में अपने संदेश का विशे टाइप करें. विशेक्षेत्र बॉक्स के ठीक नीचे अटाच फाइल लिंक पर क्लिक करके आप अपने संदेश के साथ दस्तावेज या चित्र भी भेज सकते हैं संदेश क्षेत्र ठीक उपर फॉमाटिंग बटन आपको अपनी इच्छानुसार संदेश को फॉमाट सुविधा देता है फिर अपने संदेश को भेजने के लिए भेजें बटन पर क्लिक करें सफलता पूर्वक भेजे गए सभी इमेल भेजे गए संदेश फोल्डर में संरक्षित हो जाएंगे। आपके कुछ अपूर्ण संदेश ड्राफ्ट फोल्डर में संरक्षित हो जाएंगे। आप इन ड्राफ्ट संदेशों को कभी भी पूरा कर भेज सकते हैं। नया संदेश बनाने के लिए पहले नया संदेश बनाए यानि compose mail पर क्लिक करें। फिर टू बॉक्स में उसकी email id टाइप करें जिसे आप संदेश भेजना चाहते हैं। यदि आप संदेश की प्रती किसी अन्ने को भी भेजना चाहते हैं तो उसका email address cc box में टाइप करें। cc का अर्थ है carbon copy। अब विशेक शेतर में अपने संदेश का संख्शिप्त विशे टाइप करें। अब विशेक शेतर के ठीक नीचे खालिस्थान पर अपना संदेश लिख सकते हैं। पहला संदेश को चुनो तब reply पर क्लिक करो। तब आप compose प्रिष्ट पर निर्देशित कर दिये जाएंगे। जिस पर भेजने वाले का इमेल पता और संदेश का विशे पहले से ही दर्ज होगा। अब विशेक शेतर के ठीक नीचे खालिस्थान पर अपना संदेश लिखें। यदि आप संदेश ड्राफ्ट संदेश की भाती संरक्षित करना चाहते हैं तो सेव ड्राफ्ट या सेव नाउ पर क्लिक करें। अपने संदेश को भेजने के लिए भेजे बटन पर क्लिक करें। आप अपने इमेल संदेश के साथ दस्तावेस या चितर भी जोड़ कर भेज सकते हैं। कंपोज प्रिष्ट पर सबसे नीचे अटाच फाइल आइकान पर क्लिक करें। एक नई विंडो आपको निर्देशित करते हुए प्रकट होगी कि फाइल जिस फोल्डर में सुरक्षित हो उसे चुनो। जिस फाइल को जोड़ना चाहते हो उसे खोजे और फिर उस पर क्लिक करो। तथ पच्चाथ विंडो पर ओपन पर क्लिक करें। जिस फाइल को जोड़ा है वह सबजेक्ट बॉक्स के नीचे दिखाई देगी। अपने संदेश को भेजने के लिए भेजें बटन पर क्लिक करें। एक संदेश अत्वा कई संदेशों को मिटाने के लिए पहले इन बॉक्स पर क्लिक करें। तब उन संदेशों के बगल में बने चेक पर क्लिक करें जिनें आप मिटाना चाहते हों और तब प्रिष्ट में उपर डिलीट आइकॉन पर क्लिक करें ईमेल अकाउंट से बाहर निकलने के लिए पहले साइन आउट लिंक ढूंडें और उस पर क्लिक करें जो प्राय है इमेल अकाउंट के दाई और होता है जिससे आपको इमेल प्राप्त हुआ है उसे जवाब देने के लिए रिप्लाइ विकल्प का चैन करें प्राप्त संदेश में व्यक्त की गई सभी इमेल आईडी पर जवाब भेजने के लिए reply all विकल्प का चैन करें यदि आप किसी विशेश संदेश को किसी ऐसे व्यक्ति को भेजना चाहते हैं जिसकी इमेल आईडी संदेश की किसी भी फिल्ड में नहीं है तो आप उस संदेश को उसे अग्रसारत या आगे किसी अन्य को भेज सकते हैं इसके लिए आपको forward बटन का प्रयोग कर इमेल आईडी टाइप कर और send बटन का चैन करना होता है सनलगन फाइलें वे फाइलें हैं जो इमेल संदेश के साथ जैसे रिपोर्ट, दस्तावेज और फोटो भेज़ें अब मुझे अपने अकाउंट में प्रवेश करके दिखाएं एक संदेश बनाएं और एक फोटो के साथ अपने किसी मित्र को भेजें हां मैं भी स्वेम प्रियास करने को उच्चु खूंँ झाल मैं जानती हूँ कि अब तुम इमेल सुविधाओं का उपयोग कर सकते हो यहाँ एक कतिविधी दी गई है जिससे आप अब तक सीखी बातों को दोहराएंगे प्रते एक प्रश्ण के लिए सही विकल्प चुने सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास सही है अच्छा प्रयास सही नहीं है रिप्या पुनह प्रयास करें सही है अच्छा प्रयास इंटरनेट का उपयोग करने के विभिन रोचक तरीके हैं उनमें से एक है कि आप वोईस मेल भेज सकते हैं या इंटरनेट का उपयोग मोबाईल फोन की तरह कर सकते हैं सजदीदी वाँ यह तो बहुत ही रुमांचकारी है हाँ रोहन बहुत सारी ऐसी सेवाएं हैं जो इंटरनेट को टेलिफोन युक्त बनाती हैं आप उनमें से कुछ के बारे में मुझे कृपया बताईए बिल्कुल अब हम ऐसी सेवाओं के बारे में चर्चा करते हैं वाइस ओवर इंटरनेट प्रोटोकोल एक तक्नीक है जिसका उपयोग इंटरनेट पर फोन सेवाओं के लिए किया जाता है VOIP के द्वारा इंटरनेट पर VOIP सेवा प्रदाता वमानक कंप्यूटर की आवाज प्रनाली का प्रयोग कर कॉल की जा सकती है VOIP लंबी दूरी की पारंपरिक कॉल लागत की तुलना में अच्छी खासी बचत करता है VOIP के प्रमुख उदाहरन है Skype चलो सीखते हैं कि Skype को डाउनलोड और इंस्टॉल कैसे किया जाए Skype संचार का एक ही अंत्र है जो इंटरनेट के माध्यम से संसार भर में कहीं पर भी मुफ्त में बात करने की अनुमती देता है आप अपने कंप्यूटर, लैप्टॉप से Skype प्रयोग करता वो लैंड लाइन या मुबाइल फोन पर शुलक रहित कॉल कर सकते हैं Skype के विशेशताएं हैं त्वरित संदेश भेजना, वोईस कॉल वो वीडियो कॉल Skype को डाउनलोड और इंस्टॉल करने के कदम पहले स्टार्ट बटन पर क्लिक करें फिर इंटरनेट एक्सप्लोरर पर एक बार जब इंटरनेट खुल जाए तब एड्रेस बार में www.skype.com टाइप करें अब गो बटन पर क्लिक करें या एंटर दबाएं Skype का होम पेज अब खुल जाएगा तब डाउनलोड पर क्लिक करें डिवाइस सेक्शन में कंप्यूटर डिफॉल्ट रूप से चुना गया है तब पच्चात गेट स्काइप फॉर विंडोज डेस्क्टॉप Skype बटन पर क्लिक करें Skype setup.exe का प्रारंभिक प्रश्ट दिखाई पड़ेगा अब फाइल का कंप्यूटर में समुचित स्थान पर सुरक्षित करने के लिए सेव बटन पर क्लिक करें एप्लिकेशन को स्थापित करने के लिए उस स्थान पर जाएं जहां पर सेटप फाइल को सुरक्षित रखा गया है और फिर Skype की सेटप फाइल Skype setup.exe पर डबल क्लिक करें फाइल खोले सुरक्षा चेतावनी दिखाई पड़ती है अब स्थापित करने की प्रक्रिया को शुरू करने के लिए रन बटन पर क्लिक करें अब drop-down menu से भाषा English का चैन करें और फिर I agree next बटन पर क्लिक करें तब continue बटन पर क्लिक करें Skype का स्थापन प्रारंब हो जाएगा स्थापन प्रक्रिया पूर्ण होने तक प्रतीक्षा करें एक बार जब स्थापन प्रक्रिया पूर्ण हो जाए तो नया अकाउंट बनाने के लिए create an account बटन पर क्लिक करें तब एक sign-in वेब प्रष्ट प्रकट होगा अब पंजी करन फॉर्म पर आवश्यक विवरन दर्ज करें अब सुरक्षा शब्द दर्ज करें और फिर I agree continue बटन पर क्लिक करें आपका Skype अकाउंट बन जाएगा अब मैं आपको सिखाती हूँ कि आप संपर्कों के साथ समवाद स्थापित करने में Skype का प्रयोग कैसे करें हाँ, कृप्या समझाईए यह सब बहुत ही रोचक है Skype को चालू करने के लिए अपना Skype नाम वो पासवर्ट दर्ज करें और तरपच्चात Sign Me In बटन पर क्लिक करें अब यदि आप Skype में संपर्क जोड़ना चाहते हैं तो संपर्क मेन्यो पर क्लिक करें और संपर्क जोड़े का चैन करें फिर Search Skype Directory का चैन करें जिस व्यक्ति से आप जोड़ना चाहते हैं उसका Email ID, Phone Number, नाम वो Skype नाम संपर्क को ढूड़ने और फिर उसे संपर्क में जोड़ने के लिए Add Contact बटन पर क्लिक करें एक संपर्क प्रार्थना बॉक्स खुलेगा जिससे आप जोड़ना चाहते हैं उसे आमंतरत करने के लिए Send Request पर क्लिक करें जब व्यक्ति आपके आमंतरत को स्विकारेगा तो उसका नाम आपकी संपर्क सुची पर प्रदर्शित होगा आप संपर्क सुची से उस Online संपर्क का नाम चुन उससे संपर्क समबाद कर सकते हैं संपर्क सुची का जो सदस्य Online होगा उसके नाम के आगे चेक मार्क हरा हो जाएगा आप किसी के साथ गपशप करना चाहते हैं तो Contacts बटन पर क्लिक करें उस संपर्क के नाम के साथ एक चाट विंडो खुलेगी अपने करसर को चाट बॉक्स पर ले जाएं और अपना संदेश टाइप करना शुरू करें संदेश भीजने के लिए Send पर क्लिक करें अत्वा Enter बटन को दबाएं Voice Call के लिए Call बटन पर क्लिक करें यदि संपर्क आपकी Call स्विकार लेता है तो आप उससे बात कर सकते हैं आप संपर्क को चुन कर उससे फाइलें भी साजा कर सकते हैं फाइलें साजा करने के लिए पहले Conversation बटन को चुने फिर Send बटन को चुने फिर File बटन को चुने आप जिस फाइल को भेचना चाहते हैं उसे खोजें और फिर Open पर क्लिक करें आपका संपर्क भी आपको फाइलें भेच सकता है यदि कोई फाइल भेजी गई होगी तो संपर्क सूची के Notification विंडो में औरेंज चेक मार्क्स के रूप में प्रदर्शित होगी आप Save As बटन का चैन कर फाइल प्राप्त कर सकते हैं ततपश्चाद जिस स्थान पर आप फाइल को संरक्षित करना चाहते हों का चैन करें फिर Save बटन का चैन करें उस स्थान का चैन करें जहां आप फाइल को संरक्षित करना चाहते हैं और फिर सेव बटन जो की एक टायलोग बॉक्स में दिखाई पड़ता है पर क्लिक करें। फाइल खोलने के लिए ओपन फाइल या शो इन फोल्डर पर क्लिक करें। यदि आप स्काइब का परयोग समाप्त कर चुके हूँ, तो साइन आउट करने के लिए स्काइब क्लिक करें फिर साइन आउट बटन का चायन करें। अब मैं आपको स्वता स्काइब का परयोग करते हुए देखना चाहती हूँ। अवश्य है। मैं आपको एक और सेवा के विशय में बताती हूँ, जिसका प्रयोग भी इसी उदेशी के लिए होता है, इसे हैंग आउट कहते हैं हैंग आउट, हाँ हैंग आउट, यह गूगल द्वारा विकसित एक त्वरित संदेश वाहक और वीडियो चार्ट मंच है, यह गूगल के तीन संदेश वाहक उतपाद, टॉक, गूगल प्लस, मिसेंजर और हैंग आउट का मिशृत संसकरन है, हैंग आउट दो या दो से अध लोगों के मध्य बातचीत को बनाए रखता है, हैंग आउट एप्लिकेशन में बहुत सारी विशेशताएं हैं, हैंग आउट का प्रयोग शुरू करने के लिए निम्नपदों का अनुसरन करें, पहला गूगल प्लस में हैंग आउट निशान को स्रजित करना, गूगल प्ल पर दाय हाथ की और स्थित होता है, आगे एक नया हैंग आउट बनाने के लिए हैंग आउट सूची में सबसे उपर के क्षेत्र में न्यू हैंग आउट पर क्लिक करें, यह सूची आपके संपर्कों की सूची वो गूगल प्लस के गोले के निशान में परिवर्तित हो कर भी कर सकते हैं अब Google प्लस हैंग आउट में गपशप प्रारंभ करने के लिए उन व्यक्तियों पर क्लिक करें जिनके साथ आप चाट करना चाहते हैं एक चोटी विंडो प्रकट होगी सेंट अ मेसेज बॉक्स में लेक लिखें और एंटर दबाएं यदि आप अपने वारतालाप में इमोजी जोड़ना चाहते हैं तो मुस्कुराते चेहरे पर क्लिक करें अथवा चैट इक्षेतर के दाई और से मुस्कुराते चेहरे को उठाएं मनोभाव वह इमोजी की एक उची खुल जाएगी जिनका आप प्रयोग कर सकते हैं वे कई वर्गों में विभाजित होते हैं जो की मनोभाव स्क्रीन के ऊपर आइकॉन को चुनकर ले जाए जा सकते हैं आप चैट इक्षेतर के दाई और पर क्यामरा आइकॉन पर क्लिक करके अपने हैंग आउट के चैन करें का विकल्प या मोबाइल डिवाइसों पर विकल्प मेनू खोलेगा आप फोटो लेने के लिए अपने वेब कैम या कैमरे के फोन प्रयोग कर सकते हैं या आप किसी अन्य स्त्रोथ से फोटो को जोड सकते हैं जैसे की कंप्यूटर अथवा फोन की मेमरी चाट को वीडियो चाट में बदलने के लिए चाट बॉक्स के ऊपर मौजूद वीडियो कैमरा बटन पर क्लिक करें दूसरे व्यक्ति को सूचना प्राप्त हो जाएगी कि आप वीडियो चाट का प्रयास कर रहे हैं आप कंप्यूटर वो मोबाइल दोनों पर वीडियो चाट कर सकत हैं यदि आप मोबाइल का प्रयोग कर रहे हैं तो मेन्यू बटन दबाएं और मेन्यू पर प्रकट हो रहे अपने विकल्प को चुने आप चाट विंडो के बाएं हाथ पर मौजूद ग्रुप हैंग आउट बटन पर क्लिक करके समूह में हैंग आउट कर सकते हैं चेक मांचक नहीं था अब हम गतिविधी में भाग लेंगे रोहन आजकल दुनिया भर में लोग एक दूसरे से बाते करने के लिए फेस्बुक वो अन्य सोशल मीडिया सेवाओं का प्रयोग करते हैं दी दी फेस्बुक वो सोशल मीडिया सेवाएं क्या है मैं समझ नहीं पा रह ओ चिंता मत करो मैं तुम्हें उनके बारे में बताऊंगी सोशल मीडिया उस साधन को दर्शाती है जिससे लोग इंटरनेट नेटवर्क से परसपर संबंद या आपसे समवाद स्थापित करते हैं और सूचना बनाते हैं साजा करते हैं और आदान प्रदान करते हैं सोशल मीडिया उनलाइन संचार के माध्यमों का संग रह है जो की समुदाय आधारित, निवेश, आपसे समवाद, विशेवस्तु, साजा करने और सहयों को समर्पित है सोशल मीडिया एप्लिकेशन के उदाहरन हैं फेस्बुक, ब्लॉग, ट्विटर और लिंक्डिन सोशल मीडिया के कई प्रकार होते हैं, चलो हम उन सब के बारे में और जाने सोशल मीडिया टूल के प्रकार हैं, ओनलाइन चैट, ब्लॉग, सोशल नेटवरकिंग इंटरनेट पर किसी भी प्रकार के विचारों के आधान प्रदान को ओनलाइन चैट कहा जा सकता है जिसमें की लिखित संदेश संचार भेजने वाले से प्राप्त करने वाले को उसी समय पर सम्वाहित होता है ऑनलाइन चाट को poign to point संचार के साथ साथ मल्टि कास्ट संचार से संबोधित कर सकते हैं जिसमें एक व्यक्ति के संदेश को बहुत सारे लोग एक साथ प्राप्ट कर सकते हैं। उससे वॉइस या वीडियो चाट कर सकते हैं। याहू मिसेंजर और जी टॉक इसके उदाहरन हैं। ब्लॉग किसी व्यक्ति विशेश, समुह अत्वा संगठन द्वारा रखा जाने वाला ओनलाइन बही खाता है। ब्लॉग का प्रयोग अपने किसी विशेश पर जानकारी को इंटरनेट पर लिख कर साजह करने में किया जा सकता है। किसी हाल ही की घटना या नतीजे पर सूचना को साजह करने और रोचक चर्चा व्यक्ति वाद विवाद को साजह करने में किया जाता है। ब्लॉग के उदाहरन हैं ब्लॉगर और वर्डप्रेस। सोशल नेटवर्किंग एक मंच है जो उन लोगों के मध्य एक सामाजिक नेटवर्क या सामाजिक रिष्टा बनाता है जो एक दूसरे से अपनी रुचियां, क्रिया कलाप, प्रश्ट भूमी अत्वा वास्तविक जीवन के संबंधों को साजह करते हैं। वर्तमान में फेस्बुक सबसे अधिक प्रसिद सोशल मीडिया सेवा है। मुझे यह दिखाने दो कि आप उसका प्रयोग कैसे कर सकते हैं। बिल्कुल दिदी, रैं फेस्बुक में बहुत इच्चुक हूँ। फेस्बुक के प्रयोग के स्टेप्स फेस्बुक के प्रयोग करने का धंग है। पहले वेब ब्राउजर खोलें, तब एड्रेस बार में www.facebook.com टाइप करें। फिर गो पर क्लिक करें अत्वा एंटर बटन दबाएं। साइन अप में बॉक्स में पंजीकरन का विवरन भरें। फिर Sign Up बटन पर क्लिक करें। यह आपको तीन चरणों में पूर्ण वाली पंजीकरन प्रक्रिया पर ले जाएगा। अब संपर्क में जोडने के लिए Find Friends पर क्लिक करें। आप इस प्रिष्ट की प्रक्रिया को छोड़ भी सकते हैं। फिर Profile सुचना प्रष्ट को भरें। आप इस प्रष्ट की प्रक्रिया को भी छोड़ सकते हैं। आप अपने कंप्यूटर में मौजूद फोटो को अपनी Profile पर अप्लोड कर सेट कर सकते हैं। उसके बाद Save and Continue बटन पर क्लिक करें और आपका Facebook अकाउंट बन जाएगा। आप Find People You Know भाग में लोगों का नाम या email आईडी टाइप कर उन्हें जोड़ भी सकते हैं। आप अपनी अवस्था को भी Facebook पर अप्लोड कर सकते हैं। इसके लिए Status बटन पर क्लिक करें और फिर अपनी अवस्था को टाइप करें और Post बटन दबाएं। Timeline टाब में आप अपने कारिस्थान, शहर, स्कूल और संबंधों का विवरन दे सकते हैं। Timeline बार में एक Search Box भी होता है, जहां आप अपने मित्रों का नाम लिखकर उन्हें खोज सकते हैं। और फिर उनकी प्रोफाइल देख सकते हैं। मित्रता का निवेदन भेजने के लिए Add Friend पर क्लिक करें। एक बार जब आप Facebook पर समाप्त कर चुके हैं, तो आप Facebook बार पर Setting आइकॉन पर क्लिक करके Sign Out कर सकते हैं। फिर Log Out विकल पर क्लिक करें। अब आपके पास Facebook अकाउंट है। जब आपको अगली बार फिर देखना हो, तो अपने email या phone number और फिर password का प्रयोग करते हुए Sign In करें। Facebook अकाउंट आपको संदेश status message भेजने की अनुमती देता है, जो आपके मित्रों द्वारा देखा, वो पढ़ा चा सकता है। संदेश status message भेजने के लिए update status के नीचे blank box पर क्लिक करें और अपना संदेश टाइप करें। फिर post बटन पर क्लिक करें। किसी post अथवा, photo अथवा, content पर अपने विचार भेजने के लिए message के नीचे comment लिंक पर क्लिक करें। एक text box दिखाई देगा, अपने विचारों को टाइप करें और एंटर दबाएं। Facebook बार आपको आपके मित्र के अनुरोध, संदेश और ततकालिक क्रिया क्लापों के विशय में बताता है। दी गई आकृतियां उन्हें उजागर करती हैं। Facebook कई व्यापारों के अपने ग्रहकों समवाद करने तथा कंपनी को बढ़ावा देने के तरीके को बदल रहा है। बड़े ब्रांड वचोटे-चोटे स्टोर अपने ग्रहकों को आकर्शित करने के लिए Facebook संभावनाओं का सफलता पूर्वक प्रयोग कर रहे हैं। बिजनस को बढ़ावा देने के लिए Facebook पर पेज बनाना Facebook के उप्योगों में से एक है। चुकि यह संसाधन शुल्क रही थैं। आप आसानी से इस साइट की पूरी क्षमता का उप्योग कर सकते हैं। आप अपने बिजनस की प्रुफाइल बनाने के लिए Home Page के तल पर स्थित Create a Page पर क्लिक करें। Local Business और Place पर क्लिक करें। Drop Down Box में सुची बद विकल्पों में से वर्ग का चैन करें। और Form में विवरंड जैसे पता, शहर और संपर्क नमबर भरें। Get Started बटन पर क्लिक करें। अगली विंडो में आपको अपने वियापार के सभी विवरंड भरने होंगे। आप जिस वियापार को बढ़ावा दे रहे हैं, उसके बारे में कुछ बुनियादी जानकारियां उपलब्ध करानी होंगी। अपने पेज पर प्रोफाइल पिचर जोडने के लिए आप या तो अपने कम्प्यूटर पर उपलब्ध फाइल को अपलोड कर सकते हैं या अपनी विबसाइट से मंगा सकते हैं। आप पेज को अपनी पसंदीदा सूची में जोड सकते हैं। आप अपने business page पर payment mode जोड़कर अधिक लोगों तक पहुँच सकते हैं। यदि आप payment mode जोडने के इच्छुक नहीं है, तो आप इस चरण को छोड़ सकते हैं। यदि आप अपने page के लिए भुगतान पदती जोडने के इच्छुक हैं, तो यह window प्रकट होगी। अपने देश के रूप में भारत का चुनाव करें। जब आप Continue बटन पर क्लिक करते हैं तो एक विंडो प्रकट होती है जो आप से आपके कार्ड के विवरन के बारे में पूछती है। कार्ड का विवरन भरें और Submit पर क्लिक करें। भविश्य में खरीदारी के लिए Facebook आपके भुकतान की जानकारी को सुरक्षित रखेगा। आप Account Settings में कभी भी यह जानकारी मिटा सकते हैं या Manage कर सकते हैं। आप अपने मित्रों को अपने पेजगा सुझाव देकर उसे लोकप्रिय बना सकते हैं। अपना पेज पसंद कराने के उद्देश से आप अपने मित्रों को Build Audience बटन पर क्लिक कर आमंतरित भी कर सकते हैं। आपके मित्रों के नामों की एक सुची प्रकट होगी। आप अपना Facebook पेजग देखने के लिए चुन सकते हैं और आमंतरित कर सकते हैं। आप प्रिष्ट पर ही दिये गए विभिन आइकोनों पर क्लिक करके अपने पेज की जानकारी प्रोफाइल फोटो को बदल सकते हैं। स्टेटस मिसेज पोस्ट करने के लिए करसर को स्टेटस के नीचे के बॉक्स पर पहुँचाने के लिए वहाँ पर क्लिक करें। अपना मेसेज टाइप करें और शेर पर क्लिक करें। किसी पोस्ट अथवा फोटो अथवा कंटेंट पर अपने विचार भेजने के लिए मेसेज के नीचे कमेंट लिंक पर क्लिक करें। अपने करसर को कमेंट बॉक्स में पहुचाने के लिए क्लिक करें। अपने कमेंट को टाइप करें और कीबोर्ड पर एंटर दबाएं। Facebook अकाउंट से साइन आउट करना। Facebook से साइन आउट करने के लिए होम पेज पर उपर दाहिनी और ड्रॉप डाउन एरो बटन पर क्लिक करें। Facebook से बाहर निकलने के लिए लोग आउट पर क्लिक करें। अब अपने आप Facebook का प्रयोग करने की कोशिश करें। हाँ, अब मैं इतना जानता हूँ। चलो, अब Twitter नाउट करें। हम की एक और शक्तिशाली सोशल नेटवरकिंग साइट के बारे में जानते हैं। Twitter के माध्यम से आप बाहर तक पहुँच सकते हैं। और दुनिया भर में लोगों के साथ अपने विचार, प्रभावी ढंग से साजह कर सकते हैं। यह फ्री है और दुनिया भर में लाखों लोगों द्वारा आपस में बातचीत करने, वह सक्रिय रूप से जानकारी साजह करने में प्रयोग की जा रही है। ट्विटर का प्रयोग करने के पद हैं। पहले ट्विटर पर एक अकाउंट बनाए। www.twitter.com पर जाएं और आवश्यक सूचना भर कर साइन अप करें। एक बार जब आपने अपना अकाउंट बना लिया है और सफलता पूर्वक साइन इन कर लिया है, तो आप ट्विटर का प्रयोग प्रारंभ कर सकते हैं। यदि आप अपने अनुयाईउं के साथ कोई सूचना साजा करना चाहते हैं, तो टेक्स्ट बॉक्स में अपना संदेश लिखें और फिर नीचे दिये बटन पर क्लिक करें। ट्विट केवल 140 अक्षरों तक का ही हो सकता है, अतह यह आपके ट्विट को संक्षिप्त रखता है। उन व्यक्तियों का पीछा करने के लिए जिनसे आप ट्विट प्राप्त करते रहना चाहते हैं, होम पेज पर दिये हुए मेन्यू बटन का प्रयोग करें। और फिर who to follow, शेत्र के नीचे प्रदर्शिद follow बटन पर क्लिक करें। किसी को सूची में जोडने के लिए उसकी प्रोफाइल पर जाईए और टूल बार में उसके आइकॉन पर क्लिक करें। और add और remove from list का चैन करें। आपकी सूची के साथ एक मेन्यू प्रकट होगा। आप एक नई लिस्ट बनाना चुन सकते हैं या मौजूद सूची में ही आदमी को जोड सकते हैं। अपनी profile picture अपलोड करने के लिए आप अपने user नाम के नीचे drop-down menu में setting पर क्लिक करें। तब profile विकल्प पर क्लिक करें। फिर computer पर उस folder को चुनने के लिए जिसमें आपने photo save कर रखा है, choose file पर क्लिक करें। यह picture पूरी site पर आपके नाम के साथ दिखाई देगी। यह JPG, GIF या PNG फाइल होनी चाहिए और 700KB से छोटी होनी चाहिए। प्रोफाइल का शेश विवरंड जैसे अपना नाम, स्थान या विब साइट भर सकते हैं। यदि आप Facebook पर tweet post करना चाहते हैं, तो profile page के तल पर post your tweet to Facebook बटन पर क्लिक करें। ट्वीट मीडिया और privacy सेटिंग की समिक्षा करें। यह आपकी सेटिंग के अकाउंट के तहत सुची बद होते हैं। एप्लिकेशन बॉक्स को चेक करें और save changes बटन पर क्लिक करें। समय समय पर अपना password बदलते रहें। समय समय पर अपना password बदल कर अपने अकाउंट की इसके लिए सेटिंग में password पर क्लिक करें। अपना पुराना password एंटर करें। फिर दो बार अपना नया password एंटर करें। फिर समाप्त करने के लिए change पर क्लिक करें। तै करें कि आप Twitter से email का प्राप्त करना चाहते हैं। नोटिफिकेशन्स टाब के अंतरगत कारियों की एक सुची होती है। उन कारियों जिनके लिए आप email प्राप्त करना चाहते हैं के बाद बॉक्सों को चेक करें। प्रतेक प्रोफाइल default bank ground वो color scheme के साथ शुरू होती है। निम्न पदों के द्वारा आप इसका निजिकरन क कर सकते हैं। सेटिंग की design टाब पर क्लिक करें। आप change background image बटन का प्रयोग करके उपलब्द चित्रों अथ्वा स्वेम के द्वारा unload या upload किये गए चित्रों में bank ground का chain कर सकते हैं। तब अपने computer से upload करने के लिए choose file पर क्लिक करें। चेंज design color पर क्लिक करके आप रंग योजना के साथ भी खेल सकते हैं। देखते हैं कि क्या आप अपने आप computer का उप्योग कर सकते हैं। अब मुझे यकीन है कि तुम Facebook वर Twitter का आसानी से प्रयोग कर सकते हो। बिल्कुल दीदी निश्चित रूप से कर सकता हूँ। प्रते एक प्रेश्ण के लिए सही विकल्प चुने। सही है अच्छा प्रयाज। सही है अच्छा प्रयाज। सही नहीं है रिपया पुनह प्रयाज करें। सही है अच्छा प्रयाज। सही नहीं है रिपया पुनह प्रयाज करें। सही है अच्छा प्रयाज। रोहन क्या तुम जानते हो कि कुछ ऐसी वेब साइटे भी हैं जो धेर सारी ऐसी जानकारियां उपलब्द कराती हैं जिनका आप प्रयोग कर सकते हैं। नहीं दीदी ये कौशे साइटे हैं। वे हैं यूट्यूब और विकिपीडिया। दो सरवाधिक लोकप्रिय साइटे हैं जिनके द्वारा सूचना प्राप्त कर सकते हैं वो साजह कर सकते हैं। यूट्यूब गूगल द्वारा पेश की गई एक फ्री वेब साइट है। यूट्यूब अर्बो लोगों को मूल रूप से बनाये गए वीडियो को खोजने, देखने वा साजह करने की अनुमती देता है। यूट्यूब दुनिया भर में लोगों को जुड़ने, सूचित और प्रिरित करने के लिए मंच उपलब्ध कराता है। तथा मूल सामगरी संचित करने वाले छोटे वा बड़े विज्यापन दाताओं के लिए एक वितरण मंच के रूप में कारे करता है। यूट्यूब चलाने के लिए आपको इंटरनेट कनेक्टिविटी, एडॉप फ्लाश प्लेयर और स्पीकर की अवश्यक्ता होगी। पहले स्टार्ट बटन पर क्लिक करें और इंटरनेट एक्स्प्लोरर खोले। फिर एड्रेस बार में www.youtube.com टाइप करें और गो बटन पर क्लिक करें या एंटर दबाएं। यूट्यूब वेब पेज लोड होता है, आप पेज के टॉप पर सर्च बार देख सकते हैं। अब Search Outems या Search Keywords टाइप करें और सर्च बटन पर क्लिक करें या एंटर दबाएं। फिर संबंधित वीडियो देखने के लिए Link पर क्लिक करें। आप देखें कि चैनित वीडियो वीडियो प्लेयर में चलने लगता है। आप वीडियो प्लेयर के नीचे विभिन नियंतरक जैसे प्ले, पॉज, वॉल्यूम, म्यूट, टोटल टाइम, चेंज क्वालिटी और फुल स्क्रीन देख सकते हैं। आप वीडियो के नीचे वीडियो का विवरण वह उस पर टिपणियां देख सकते हैं। आपको लोकप्रिये वसामाने वीडियो देखने के लिए अकाउंट रखने की आवश्यक्ता नहीं होती है। किन्तु निजी वीडियो देखने के लिए आपको लॉग इन अकाउंट की आवश्यक्ता होती है। गूगल अकाउंट का प्रयोग करते हुए यूट्यूब मत साइन इन करने के लिए यूट्यूब वेब पेज के दाएं हाथ के कोने में सबसे उपर साइन इन बटन पर क्लिक करें। गूगल साइन इन पेज प्रकट होता है। अब अपना इमेल एड्रेस तथा पासवर्ट टाइप करें। और साइन इन बटन पर क्लिक करें। यदि आपके पास गूगल अकाउंट नहीं है तो आपको उसे बनाना होगा। यूट्यूब पेज प्रकट होगा। सर्श बॉक्स के बाद अप्लोड बटन पर क्लिक करें। पहली बार उप्योग करने वालों से यह अपना चानल स्थापित करने के लिए कहेगा। और कुछ निजी जानकारियां जैसे लिंक और जन्मतित ही पूछेगा। इन विवरण पर क्लिक करें। आप देखेंगे कि अप्लोडिंग चालू हो गई है और प्रगती आपको वेब पेज पर दिखाई देती है। जब अप्लोडिंग पूरी हो जाती है तो एक संदेश अप्लोड कंप्लीट प्रकट होता है। आप बाद में वीडियो यूट्यूब पर सकते हैं। एक बार जब वीडियो अप्लोड हो जाता है तो आप वीडियो मैनेजर का प्रयोग करके उसकी गोपनियता सेटिंग बदल सकते हैं। या वीडियो को मिटा सकते हैं। पहले वीडियो मैनेजर पर क्लिक करें। तब जिस वीडियो को मिटाना है उस पर क्लिक करे तब आक्शन मेन्यू पर क्लिक करें और डिलीट का चैन करें एक पुष्टी करन संदेश प्रकट होगा येस डिलीट बटन पर क्लिक करने पर वीडियो मिट जाएगा मुझे दिखाओ कि अब आप यूट्यूब का प्रयोग स्वेम कर सकते हैं बिल्कुल झाल अब हम विकिपीडिया के बारे में पढ़ते हैं विकिपीडिया एक वेब एप्लिकेशन है जो की किसी को वेब साइट पर रखे गए कंटेंट को पढ़ने या एडिट करने की अनुमती देता है किसी इन्फोर्मेशन को एक्सेस करने के लिए Wikipedia को प्रयोग करने के लिए उठाए जाने वाले कदम इस प्रकार है पहले Wikipedia साइट पर जाए www.wikipedia.org तब सर्च बार में टेक्स्ट टाइप करें Language का चैन करें और फिर arrow बटन दबाएं अगला प्रश्ट आपके द्वारा मांगी गई जानकारी को प्रदर्शित करेगा Page के सबसे उपर के भाग में Page के Contents उसके प्रतेक भाग के Hyperlink के साथ होते हैं आप किसी विशेश Section पर क्लिक करके सीधे उस Section पर जा सकते हैं सामानित सभी पेजों के आखरी से दूसरा पिछले भाग See Also का होता है जहां संबंधित लिंक दिखाए गए होते हैं और अंतिम भाग References का होता है जिसमें संबंधित विशेश के विभिन लिंक दिये होते हैं Wikipedia में किसी लेख को संपादित करने के बद है पहला यदि आप वर्तमान में उप्योग करता हैं तो Sign In करें अथवा Account बनाएं तथ पश्चात सफलता पूर्वक Sign In करने के पश्चात Edit Link पर क्लिक करें अब वह उस पेज के लिए लेख युक्त एक विंडो खोलेगा कुछ पर टाइप करें या वहां जो लेख मिलें उसमें परिवर्तन करें यदि पेज के शिर्च पर आपको Edit का विकल्प न दिखाई दे तो शायद पूर्ण परिवर्तनों की अधिक घटनाओं के कारण यहे पेज सनरक्षित है यदि आप लेख के भाग में छोटा परिवर्तन कर रहे हैं तो उस भाग के बगल में Edit Link पर क्लिक करें यह बिना पूरा लेख खोले आपको लेख के उस भाग में परिवर्तन की अनुमती दे देगा अब पेज के अंत पर Edit Summary box में अपने द्वारा किये गए परिवर्तनों की व्याख्या दें अपने द्वारा किये गए परिवर्तनों की पूर्व समिक्षा करने के लिए Show Preview बटन पर क्लिक करें यदि आप अपने द्वारा किये गए कारे से संतुष्ट हैं तो पेज के नीचे Save Page बटन पर Hit दें Wikipedia पर पेज बनाने से पूर्व आपको कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए पेज बनाने से पूर्व मौजूदा लेख खोजे कोई आर्टिकल बनाने से पूर्व यह सुनिश्चित करें कि उसी विशे पर कोई आर्टिकल नाम में थोड़े फर्क के साथ पैरग्राफ पहले से ही तो मौजूद नहीं है आप जिस बारे में लिख रहे हैं उसके बारे में सूचनाओं का स्रोत ढूंडे आर्टिकल सोर्सिंग के ढंग पर विस्तरत निर्देश विकिपीडिया के WP साइट पेज पर पाई जा सकते हैं विकिपीडिया इन विश्यों पर पेज बनाने की अनुमती नहीं देता है व्यापार के लिए अपने उत्पाद का विज्यापन, व्यक्तिगत निबंध या मूल अनुसंधान, पर्याप्त साइटेशन के बिना उलेखन हीन विश्यों पर प्रत्यक्ष या परोक्ष रूप से आपसे ही संबंधित, किसी व्यक्ति या संगठन पर हमला, स्थानिय ला जिट की गई सामगरी का उदेश्य, सुर, नसर्गिक बनाए रखें, ग्राहक विश्य से अपने रिष्टे का खुलासा, पेज बनाने में व्यक्तिगत खातों का प्रयोग न करें, मददगार की भरती करें, समान विश्य पर कारे करने वाले प्रायोजक खोजें या विश् प्रस्तत करें, विकिपेडिया में पेज बनाने के लिए पद है, पहला यदि आप वरतमान में उप्योग करता हैं, तो साइन इन करें, अत्वा अकाउंट बनाए, सर्च बॉक्स में अपने पेज का शीर्षक टाइप करें, फिर गो पर क्लिक करें, यदि जिस पेज का नुरोध किया है, अस्तित्व में नहीं है, तो सर्च पेज रिपोर्ट में लाल रंग में आर्टिकल के नाम के बाद, यू में क्रियेट दे पेज की रिपोर्ट देता है, तब आप लाल आर्टिकल के नाम पर क्लिक कर आर्टिकल बनाना शुरू कर सकते हैं, यह एक ब्लैं किये गए परिवर्तनों की व्याख्या दें अपने द्वारा किये गए परिवर्तनों की पूर्व समिक्षा करने के लिए शो प्रिव्यू बटन पर क्लिक करें यदि आप अपने द्वारा किये गए कारे से संतुष्ट हैं तो पेज के नीचे सेव पेज बटन पर हिट दें हो ठीक है झाल मुझे यकीन है कि तुम YouTube, Word, Wikipedia के विशे में काफी कुछ जान गए हो चलो अब गतिविधी में भाग लेते हैं